हम लोग देखे देखे, what are the factors on which education depends, nature of crops, nature of soil और season अब हम लोग देखेंगे कि nature of crops से हम लोग को क्या पता चल रहा है मतलब ऐसे बहुत सारे crops है जिसका requirement of water अलग होता है जैसे rice, rice को जमा हुआ पानी चाहिए होता है मतलब standing water चाहिए होता है और continuous supply of water लेखता है इसलिए वो हमेशा rain के ओपर depend नहीं कर पाएगा क्योंकि एगा जादा rain नहीं होगा तो यह पानी नहीं मिलेगा इसलिए यह एक type of crop है जिसको continuous water supply की जरुरत है मतलब यह जादा पानी मांगता है next ऐसे wheat है wheat, cotton यह सब चीजों को जादा पानी नहीं मिलता है नहीं चाहिए होता है तो इसलिए वो लोग कम पानी में भी रह सकते हैं यह भी crop के ओपर depend करते है कि इस crop को irrigation की ज्यादा जरूरत है आप स्वाइल के उपर कैसे डिपेंड कर रहा है कि आप जैसे सैंडी स्वाइल को क्योंकि इसके पास water retaining capacity कम है सैंडी स्वाइल का क्या है वो water को जाधा देर तक hold नहीं कर पाता है इसलिए उसको हम लोग को पानी देते रहना चाहिए नेक्स जैसे clay soil जो कादा माटी होता है मतलब कादा जो होता है जो मतलब गंगा रिवर के बेड में जो रहता है जैसा कीचर मतलब जो टाइप है तो उसका जैसे water को पकड़ के रखने का जो शमता है वो बाकियों से जादा है इसलिए उसको जादा पानी नहीं देते है तो बहुत दिन हो तक वो पानी को पकड़ के रख सकता है ठीक है अब है season based season based irrigation क्या है इसमें क्या है the rate of evaporation of water from soil and leaves increases in summer अच्छा क्योंके heat जादा है summer के time में इसलिए rate of evaporation from the leaves of this plant तब क्या होता है जादा हो जाता है इसलिए क्या है पानी वो लोग छोडने रखते हैं इसलिए इसलिए उन लोग को जादा frequent पानी देने की जरूरत परता है जैसे देखोना जब गर्मी बहुत लगता है हम लोग भी जादा पानी पीते है वैसे भी plant का भी evaporation की through leaves से पानी जो है वो छोडने लगते है इसलिए उन लोग को continuous supply of water चाहिए होता है उन लोग उनको water देते र traditional method मतला जो आधे बहुत पुराने चाइम से यूज होते जा रहे and which is very convenient source of using irrigation जैसे क्या है मोट मोट क्या है देखो यहापर मैं सब फोटो दी हुई हूँ मोट एक पुली सिस्टम है जैसे कुए में जैसे हम लोग जैसे चक्का रहता है वील वहां से हम खीच-खीच के पानी लाते है वैसे ही यह है it is also called the pulley system system it involves pulling up of water from a well or other source to irrigate the land जैसे यहाँ पे वो chain pump यूज किया है धेकली यूज किया है इससे क्या होता है यह एक water body के साथ connected है और इस पुली के माध्यम से क्या होता है ऐसे घूमता है पुली जब पानी उठता रहता है और यही पानी जो है हम लो chain pump देखो यहाँ पे chain pump का photo है इसमें क्या है वो लार्ज एक wheel है उसके साथ chain connected क्या है इस chain के तुरू वो wheel घूमता है और पानी उठता है धेकली क्या होता है यह भी जैसे हम लोग कुए से पानी निकालते है वैसे ही process से धेकली से भी पानी निकलता है और एक तो है राहत यह यह भी एक वैसे ही pulley system है जिसके थूपानी वो लोग निकालते है और easily field में डाल सकते है तो यह सब appliances यह सब चीजे किस चीज से चलता है what is the source of this of the energy इसमें क्या है diesel electricity solar energy यह सब यूज होता है यह सब pumps को चलाने के लिए diesel से भी चल सकता है generator connect करके चल सकता है electricity से चल सकता है direct electricity दे दे हो और solar energy से भी यह चलता है ठीक है next हम लोग क्या देखेंगे modern अब modern methods of irrigation देखेंगे मतलब जो बहुत large scale में जो use होता है जो modern technology से बना है जो बहुत जादा easy है to operate यह क्या है drip system drip system मतलब मैं पढ़के दिखाती हूँ एक बाद it delivers water and nutrients directly to the plant's root zone अचा यहाँ पे जो photo तुम लोग देख रहे हो देखो यहाँ पे एक बड़ा सा pipe है और इस pipe से देखो छोटा छोटा pipe निकला है और इस छोटा छोटा pipe जाता है इस plants के roots के आसपास ठीक है in the right अचा अब यह क्या करता है यह water deliver करता है एकदम right time पे right amount पे ताके जितना एक plant के लिए जरूरत है उतना ही पानी वो ले पाए पानी उसको दिया जाए ना उससे जादा ना उससे कम okay it delivers water and nutrients directly to the plant's root zone in the right amounts in the right time so each plant gets exactly what it needs when it needs it to grow optimally मतलब एक root को जितना जरूरत है जितना amount में जरूरत है जितना time interval में जरूरत है वो क्या करता है यह drip system उसको provide करता है चीक है तो इससे क्या क्या इसका advantages है जादा पानी wastage नहीं होता है और यह fruit plants में watering system में अराम से इसको use किया जा सकता है water loss कम होता है क्योंकि पानी के direct root में जाता है तो evaporation से water loss जो है वो कम होता है तो यह system जो है यह एक बहुत बहतरीन system है ठीक है अच्छा तो यह कैसे काम करता है wow how does it work water and nutrients are delivered across the field in pipes called drip liners यहाँ पे देखो यह जो pipe है बड़ा वाला जो pipe देख रहे हो तुम लोग इसको बोला जाता है drip liners ठीक है featuring smaller units known as drippers यहाँ से जो छोटा छोटा individual pipe निकला है बहुत साड़ा उसको बोला जाता है drippers ठीक है each dripper emits drops containing water and fertilizers resulting in the uniform application of water and nutrients direct to each plant's root zone across an entire field पूरा field में एक ऐसा system चलता है और यहाँ पे छोटा जो pipe देख रहे हो एक एक जो निकला हुआ है उसके अंदर पानी और fertilizer दिया जाता है तो वहाँ पे छोटा थोड़ा थोड़ा करते करते water और fertilizer निकलता जाता है और roots में वो supply होता जाता है पूरा field में यह फैला हुआ रहता है ताके जहाँ पे उन लोग के पानी की जरूरत है fertilizer का जरूरत है ठीक वही पे वो पहुँच जाए clear? ओके next क्या है देखते हैं next है sprinkler system sprinkler system क्या है? sprinkler irrigation is a method of applying irrigation water which is similar to natural rainfall जब बारिश होता है उपर से पानी गिरता है और सब जगा फैल जाता है पानी उसी concept को use करके यह sprinkler जो है वो बना वा यहाँ पे देखो जो pipe है वहाँ से पानी ऐसे निकल रहा है जैसे पानी को rainfall जैसे पानी देता है वैसे ही पानी दे रहा है ठीक है? water is distributed through a system of pipes usually by pumping it is then sprayed into the air through sprinkler so that it breaks up into small water droplets which fall to the ground यहाँ पे जो तुम फोटो देख रहे हो यह जो यूनिट है औरेंज कलर का औरेंज और ब्लू का जो यूनिट है उसके साथ एक ब्लैक कलर का pipe attached है ठीक है? यह pipe पानी दे रहा है इस system को इस औरेंज और ब्लू पोर्शन को अब वो क्या कर रहा है? उसको जब हम लोग on करते है तब वो पानी की जो पानी का जो droplet है उसको बूंद में पूरा कनवर्ट कर दाता है और जैसे हम लोग छिरकते है पानी वैसे ही यह छिरकने का प्रॉसस आटोमाटिकली तैयार हो जाता है थ्रूदा माउट अब दिस प्रिंकलर ठीक है ताके उसका जो एफेक्ट आए पूरा रेंफॉल की तरह एफेक्ट आए ठीक है अब यह कैसे काम करता है लेट सी प्रेशर जब प्रेशर जब प्रेशर होता है तब इस प्रिंकलर से पानी जो है वो डिस्चार्ज होने लगता है और डिस्चार्ज कैसे होता है पूरा बूंदो में जैसे लग रहा है कि पारीश हो रही है ठीक है नेक्स्ट पॉइंट क्या है इट कंजिट्स आफ स्प्रिंकलर्स विच आथ वाटर एमिटिंग डिवाइज़ दिवाइस त्रांस्फोर्म अन डिस्पर्स दा वाटर जेट आचाँ अन्यूद एमिटिंग क्विच नेघ्य अनल जचाए अच्ट अचार्ण के आसपास के जगाओं पे इवनिली मतला बडा बड़ पानी जो है वो पहल जाहे और कहीं पे जादा कहीं पे कम लहीं और इसको हम लोग हर जगाओ जया जहां पे जादा पानी की So this is also a very important and effective method of irrigating the fields. So, इतना दूर आज पढ़ेंगे, next portion मैं फिर upload करूंगी, तब तक पढ़ो, कोई doubt रहा तो comment करो, कोई दिक्कत रहा तो बोलो, assignments पूरा करो, जब तक assignment नहीं पूरा होगा, मैं आगे पढ़ना मुश्किल है क्योंकि पता नहीं चलेगा कि समझ में आया के नह हो, stays home, stay safe and stay healthy. Thank you.